Hi everyone and welcome to educaptain. So इस वीडियो के अंदर अगर आप CUET 2024 के अंदर इंग्लिश एज अ लैंग्वेज देने वाले हो तो इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स की मैंने बात की है, जहाँ से 2023 के अंदर क्वेश्चंस भी आप लोगों के बने हुए हैं। और मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ, बहुत जल्दी वर्बल एबिलिटी का मतलब इंग्लिश लैंग्वेज का सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक कोर्स जो है आपका मैं लॉन्च करने वाला हूँ। मैं डेट भी आप लोगों को बता देता हूँ, इस संडे को मैं आप लोगों का इंग्लिश लैंग्वेज का कोर्स जो है वो लॉन्च कर रहा हूँ। आपको बस करना क्या है, ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल आ रहा है, इंस्टाग्राम हैंडल पे जाके मुझे आप फॉलो कर लीजिए। वहाँ बस एक मुझे मैसेज डाल देना है कि सर इंग्लिश का कोर्स लेना है, आपको मैं वेटिंग लिस्ट के अंदर डाल दूंगा। क्योंकि मैं आप लोगों को बताऊँ, उस कोर्स का जो प्राइस हम रखने वाले हैं ना वो थाउजेंड रुपीज़ तक रखने वाले हैं, जिस पर भी मैं और ज़्यादा डिस्काउंट जो है वो आप लोगों को देने वाला हूँ। और वो डिस्काउंट के जो कोड्स होंगे ना, वो कूपन कोड्स वगैरह मैं इंस्टाग्राम पे ही आप लोगों के साथ साझा करूंगा, वहीं पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। वहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं होंगे, इसलिए आप उसका फ़ायदा उठा पाओगे। तो इसलिए मुझे इंस्टाग्राम पे आप लोग ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और उसी के साथ मैं आप लोगों को बता दूं, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर हमारी फैकल्टीज़, हम जो है आप लोगों से कनेक्टेड होते हैं। आपको क्या डाउट आ रहा है, क्या नहीं आ रहा, कब पढ़ाई करने का मन कर रहा है, कब पढ़ाई करने का मन नहीं कर रहा, वो सारी दिक्कतें हम जो है डिस्कस करते हैं। यार बस मैं ना आप लोगों का प्यार चाहता हूँ अभी इन दिनों ना, बस आप लोगों को सपोर्ट चाहिए। कमेंट सेक्शन के अंदर ना इंग्लिश कोर्स, उसके साथ एक हार्ट का इमोजी लिख देना। मतलब आपको बस तीन चीज़ें लिखनी है, इंग्लिश कोर्स, उसके आगे एक हार्ट का इमोजी लगा देना, आपका प्यार ना मुझ तक पहुंच जाएगा। क्योंकि इस कोर्स के अंदर ना इतनी जी जान लगा रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, मतलब आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप जो है इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर मैं लेके जाने वाला हूँ। आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा इस, इस पूरे कोर्स के अंदर। तो संडे जो है वो मार्क करके रखना यार, अपने कैलेंडर के अंदर डाल के रखना। इंग्लिश लैंग्वेज के educaptain का इतिहास में ऐसा हो रहा है यार, हमारे जो हमेशा से कोर्स के प्राइजेज रहे ना, आठ से दस हज़ार रुपये हमेशा से कॉस्ट किया है। इतिहास में पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि हम अपना एक कोर्स जो है वो हज़ार रुपये के अंदर अंदर जो है वो लॉन्च करने वाले हैं। आपके प्यार की ज़रूरत है, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, और सपोर्ट आपको पता है कैसे दिखाना है। अब ये जो वीडियो है ये मेरी एक पुरानी रिकॉर्डेड जो है वो वीडियो है, एक्चुअली मेरे प्रीमियम कोर्स की ये वीडियो है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो अब चलते हैं सीधा हमारी वीडियो की तरफ। तो बिना समय वेस्ट के आगे चलते हैं। आज का जो हमारा पहला रूल है वो है हमारा ईच और एवरी का रूल। बहुत इंपॉर्टेंट रूल है यार, इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरी आदत आपको पता ही होगा, जैसे हम आगे बढ़ेंगे सबसे पहले ये तीन क्वेश्चन मैंने दिए हुए हैं, आपको वीडियो को पॉज करना है और इनको करना है ट्राई। कहाँ पे ईच आएगा, कहाँ पे एवरी आएगा, वो आपको बताना है, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपने ट्राई किया होगा, बट चलो मैं जाते जाते इसके आंसर ज़रूर बता देता हूँ आपको, क्योंकि फिर मैं कॉन्सेप्ट की तरफ लेके चलूँगा। आपका यहाँ पे आएगा my parents are arriving tomorrow and each of them होगा यहाँ पे, ठीक है, each of them will be on different plane. He has a ring on every finger नहीं होगा, सॉरी एवरी फिंगर भी यहाँ पे हो सकता है और आपका ईच फिंगर भी यहाँ पे हो सकता है। मैं बताऊंगा अभी कैसे आएगा। Karan is using different pencils every time, every time नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा होगा ईच टाइम, ठीक है। अब क्या कहानी है, कैसे हम करते हैं, इस बात को समझते हैं। यार देखो, ईच और एवरी को समझने के लिए हमें पांच कॉन्सेप्ट मोटे-मोटे समझने पड़ेंगे। क्या? सबसे पहले हम नंबर्स के टर्म्स में समझेंगे कि ईच और एवरी को नंबर्स के टर्म्स में कैसे डिफरेंशिएट करें। दूसरा पार्ट ऑफ स्पीच, ईच और एवरी हमारा कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, ये नाउन है या प्रोनाउन है या एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, क्या है ये, इसको हमें समझना पड़ेगा। तीसरा एक कॉन्सेप्ट निकल के आता है इंडिविजुअल और ग्रुप का, मतलब कि आप इसमें देखोगे कि ईच हमारा इंडिविजुअल को बता रहा होता है, वहीं एवरी हमारा ग्रुप को बता रहा होता है, तो यहाँ से भी हम समझेंगे। फिर एब्स्ट्रैक्ट नाउन का एक कॉन्सेप्ट आता है और उसके बाद हमें एक चीज़ जो सीखनी है कि ईच और एवरी के बाद हमारा सिंगुलर नाउन जो सिंगुलर वर्ब आता है और सिंगुलर ही एडजेक्टिव्स यूज होते हैं। तो इसकी क्या कहानी है उसको एक एक करके मैं आपसे जो है प्रॉपर कायदे से समझ समझाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले ईच और एवरी को हम नंबर्स की टर्म्स में अगर समझे तो यार देखो, जहां पर भी हमारी दो या फिर दो से ज़्यादा की बात होगी वहाँ पे हमारा क्या आएगा जनाब, वहाँ पे हमारा ईच आएगा। और जहाँ पे हमारा तीन या फिर तीन से ज़्यादा की बात होगी वहाँ पे हमारा क्या आएगा, एवरी आएगा। अब यहाँ पे बहुत बच्चे बोलेंगे कि सर दो से ज़्यादा कह लो या तीन कह लो या तीन से ज़्यादा कह लो, बात तो एक ही हो गई। बिल्कुल बात एक हो गई, बस थोड़ा सा सब्र रखो, मैं बताऊंगा आपको कि कैसे क्या डिफ्रेंशिएट आता है। तो इसको समझने के लिए मैं क्वेश्चन की हेल्प लूंगा आपसे, कुछ वार्म अप के लिए मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, पहले पॉज करना और फिर खुद ट्राई करना, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपने पॉज करके ट्राई किया होगा। अब देखो यहाँ पे क्या कहता है, she had a paint on every leg. अब यहाँ पे अगर लेग की बात है तो लेग एक इंसान में दो ही लेग होते हैं ना, और यहाँ पे शी की बात हो रही है तो यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि ह्यूमन की बात हो रही है। अब दो ही लेग होंगे तो हमने क्या देखा, जब भी दो या फिर दो से ज़्यादा की बात होगी तो वहाँ पे क्या लगेगा, मेरा ईच लगेगा। कह दो ये बात समझ में नहीं आई, सॉर्टेड है। दूसरा, my parents are arriving tomorrow and every of them will be on different plane, ठीक है। अब my parents की अगर बात हो रही है तो देखो पेरेंट्स जो होते हैं वो हमारे कौन होते हैं, एक हमारे फादर होते हैं, ठीक है, और एक हमारी मदर होती है। तो पेरेंट्स हमारे दो ही होते हैं ना, तो जब भी हमारी दो या दो से ज़्यादा की बात होगी वहाँ पे हमारा क्या लगेगा, ईच लगेगा, ठीक है। अब देखो he has a ring on every finger. अब यार अगर मैं फिंगर की बात करूं तो मैं एक हाथ बनाता हूँ, लेट से ये मैंने, ये मेरा थंब हो गया, ये, ये एक फिंगर, फिर ये एक फिंगर, ये एक फिंगर, ये एक फिंगर, ठीक है, इस तरीके से यार इसको गलत मत समझना, ठीक है। अब यहाँ पे ये चारों क्या है, ये चारों मेरी फिंगर है, ठीक है, ये चारों क्या है, मेरी फिंगर्स है, ठीक है। तो फिंगर मेरी क्या है, चार है। अब ये क्या है, ये मेरी दो से भी ज़्यादा है और ये मेरी तीन से भी ज़्यादा है। तो यहाँ पे मेरा क्या है, एवरी फिंगर कहना भी ठीक होगा और मेरा ईच फिंगर कहना भी ठीक होगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। बात आ रही है समझ कोई आपको ये वाली? I hope आपको प्रॉपर क्लियरली बात समझ में आ रही होगी। आगे बढ़ते हैं, दूसरा है हमारा पार्ट ऑफ स्पीच। अब अगर मैं ईच की बात करता हूं तो ईच हमारा पार्ट ऑफ स्पीच में प्रोनाउन होता है और एडजेक्टिव भी होता है। प्रोनाउन हमारे क्या होते हैं, हमारे वो वर्ड्स कह लो जो कि हमारे नाउन की प्लेसेस पे आते हैं। हमने प्रोनाउंस के अंदर ये चीज़ पढ़ी, अगर आपने नहीं पढ़ी तो थोड़ा सा आप अपने प्रोनाउन के फर्स्ट लेक्चर को थोड़ा ध्यान से ज़रूर देख लेना, वहाँ पे मैंने क्लियर किया हुआ है। हमारे एडजेक्टिव्स कौन से होते हैं, जो कि हमारे नाउन या फिर प्रोनाउन को क्वालिफाई कर रहे होते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम एडजेक्टिव कहते हैं। जैसे अगर मैं प्रोनाउन की बात करूं, मैंने बोला Ram is a boy, Ram is sixteen year old, Ram is in class six, Ram का स्कूल का नाम ये, तो कितनी बार राम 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 ये सारा हो गया, ठीक है। तो इस रिपीटिशन को अवॉइड करने के लिए जो हम वर्ड यूज करते हैं, ही she it दे, ये सब हमारे क्या होते हैं, प्रोनाउन होते हैं। वही एडजेक्टिव्स, मैंने बोला ही हैज़ अ कार, उसके पास कार है। अब मैंने बोला he has a red car, अब वो कार कैसी है, वो कार मेरी रेड कलर की है, मतलब कि इस नाउन को इसने और क्वालिफाई कर दिया। तो ऐसे वर्ड जो और ज़्यादा क्वालिफाई कर दे, उनके बारे में और डिटेल में बता दें, ऐसे वर्ड्स को हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव्स कहते हैं। बात आ रही सुनने में? तो ईच मेरा प्रोनाउन की तरह भी काम करता है और एडजेक्टिव की तरह भी काम करता है। सिमिलरली अगर मैं अपनी एवरी की बात करता हूँ तो एवरी मेरा सिर्फ और सिर्फ एडजेक्टिव की तरह काम करता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट है, इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल कुछ वार्म अप के लिए क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ। अच्छा, आप पहले पॉज करना और इसको ट्राई करना। तो आ, मुझे उम्मीद है आपने ट्राई ज़रूर किया होगा। अब इस पे जाने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे स्टार मार्क करके नोट्स में अपने ज़रूर लिख लेना, important things, important things to know, ठीक है। अब ये क्या चीज़ें हैं भाई, मैं आपको दो चीज़ें यहाँ पे बताने वाला हूँ भाई। सबसे पहली चीज़ हम क्या सीखेंगे आज कि भाई हमने जब हमारा नाउन स्टार्ट किया था तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि सबसे छोटा सेंटेंस जो होगा उसके अंदर एक सब्जेक्ट और एक वर्ब होना ज़रूरी है। अगर सब्जेक्ट के साथ वर्ब नहीं है या वर्ब के साथ सब्जेक्ट नहीं है तो वो सेंटेंस नहीं कहलाएगा। मतलब कि एक सेंटेंस में अगर सिर्फ वर्ब लिख दी तो सेंटेंस होने के लिए उसके साथ में सब्जेक्ट होना ज़रूरी है, और अगर मुझे सब्जेक्ट बनाना है तो उसके साथ वर्ब होनी ज़रूरी है, तभी मेरा जो है जो एक सेंटेंस बन पाएगा छोटे से छोटा। जैसे कि आई प्ले, आई डांस, तो यहाँ पे आई क्या है, सब्जेक्ट, ठीक है, और डांस क्या है, मेरा वर्ब है। तो एक छोटे से छोटा सेंटेंस बनाने के लिए सब्जेक्ट और वर्ब का होना ज़रूरी है, ठीक है। मतलब कि सब्जेक्ट है तो वर्ब होगी, वर्ब है तो सब्जेक्ट होगा। अब यहाँ पे जो मेरे सब्जेक्ट है, एक बात कान खोल के अपने दिमाग में रख लेना, मेरे सब्जेक्ट या तो सिर्फ नाउन हो सकता है या फिर प्रोनाउन हो सकता है। इसके अलावा और कुछ भी पूरे इंग्लिश ग्रामर के अंदर मेरा सब्जेक्ट नहीं हो सकता।
अगर मैं कह रहा हूँ कि एडजेक्टिव मेरा सब्जेक्ट है तो नहीं नहीं हो सकता है मेरे भाई, बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपसे एक बात कही, फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा I am going, ठीक है, I am going, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये मेरी अगर वर्ब है तो ये सब्जेक्ट क्या है, ये मेरा आई है, और यहाँ पे ये मेरा सब्जेक्ट क्या आया हुआ है, ये मेरा सब्जेक्ट प्रोनाउन बना हुआ है, ठीक है। बात आ रही समझ में। सिमिलरली अगर मैं आपसे कह रहा हूँ Rahul is going, Rahul is going, तो यहाँ पे मेरा गोइंग जो है वर्ब है, तो उसके साथ मेरा क्या आ रहा है, राहुल मेरा सब्जेक्ट होगा, और ये मेरा सब्जेक्ट क्या है, नाउन है। भाई नाम है ना किसी का, और किसी के नाम को हम क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। ये हो गया हमारा पहली चीज़ समझने वाली। दूसरी चीज़ मुझे क्या समझनी है, हमारा प्रेपोजिशन के बाद, हमारा प्रेपोजिशन के बाद हमेशा ही ऑब्जेक्टिव केस आता है। क्या आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है, सब्जेक्टिव केस नहीं आता। हमारा हमेशा से ऑब्जेक्ट ही आता है। बात आ रही समझ में, ये बात I hope आपके दिमाग में चिपक गई होगी। अब जरा हम अपने क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं यार। यहाँ पे हमने क्या बोला था, यहाँ पे हमने बोला था each of us has a bicycle. अब यहाँ पे हैज मेरा क्या है, वर्ब है, ठीक है। अभी हमने देखा कि ऑफ मेरा क्या है, प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन के बाद ये मेरा अस क्या हो जाएगा, ये मेरा अस हो जाएगा यहाँ पे ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब मैंने बोला कि एक सेंटेंस के अंदर अगर वर्ब है तो वहां पे सब्जेक्ट का होना भी जरूरी है। That means यहाँ पे मेरा ईच जो है वो एज अ सब्जेक्ट काम कर रहा है, और मेरा सब्जेक्ट क्या हो सकता है, नाउन या फिर प्रोनाउन हो सकता है। और हमने देखा कि मेरा ईच प्रोनाउन है, that means ये सेंटेंस मेरा यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट है। अगर यहाँ पे अगर ये लिखा है every of us has a bicycle, तो यहाँ पे मेरा हैज क्या है, वर्ब है, मेरा ऑफ प्रेपोजिशन है यहाँ पे, ठीक है, और उसके बाद मेरा अस जो आएगा वो ऑब्जेक्टिव केस बन जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप एवरी को देखोगे मेरे भाई, तो एवरी क्योंकि मेरा एडजेक्टिव होता है, एवरी मेरा क्या होता है, देखो हमने देखा ना कि एवरी मेरा एक एडजेक्टिव होता है, तो क्योंकि एवरी मेरा एडजेक्टिव होता है इसलिए हम इसको एज अ सब्जेक्ट यूज नहीं कर सकते, हमें इसको काट के यहाँ पे क्या लिखना पड़ता है, ईच लिखना पड़ता है। बात आ रही समझ में। अब यहाँ पे एक चीज और समझो, every one of us has a bicycle, again ये मेरा वर्ब हो गया, ऑफ मेरा क्या हो गया, प्रेपोजिशन हो गया, उसके बाद अस मेरा क्या बन रहा है, ऑब्जेक्टिव केस बन रहा है। अब यहाँ पे ये जो वर्ब है ये वन को एज अ सब्जेक्ट ले रही है, जो मेरी वर्ब है हैज, ये वन को एज अ सब्जेक्ट ले रही है क्योंकि वन मेरा प्रोनाउन होता है और इस वन को क्वालिफाई कर रहा है एवरी, तो ये मेरा एडजेक्टिव यहाँ पे हो सकता है क्योंकि मेरा जो सब्जेक्ट है, ये जो मेरा सब्जेक्ट है ये मेरा प्रोनाउन बन रहा है, वन मेरा प्रोनाउन है, इसलिए ये वाला सेंटेंस मेरा बिल्कुल ठीक है। ठीक है, बात है इसमें। I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी, इतने डेप्थ में आपको कोई नहीं बता रहा होता। आगे चलते हैं, नेक्स्ट चीज़, अब हम थोड़ा सा वार्म अप करते हैं, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। आप पहले पॉज करके ट्राई कीजिएगा ईच और एवरी लगाने का, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट पुट होते हैं आपके एग्जाम्स में, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के अंदर।
कहता है each of the children receive a special gift. अब यहाँ पे देखो भाई, रिसीव्ड मेरा हो गया वर्ब, ठीक है, ऑफ मेरा क्या हो गया जनाब, मेरा ऑफ हो गया प्रेपोजिशन, तो that means मेरा चिल्ड्रन क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा। अब क्योंकि मेरी वर्ब आ रही है तो इसको एक सब्जेक्ट लेना ही पड़ेगा, और सब्जेक्ट मेरा नाउन या फिर प्रोनाउन हो सकता है, और मेरा ईच क्या होता है, ईच मेरा प्रोनाउन होता है, that means ये सेंटेंस मेरा बिल्कुल ठीक है। अब देखो every of the children received a special gift, अब ये मेरा क्या है, वर्ब है, ऑफ मेरा क्या है, प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद क्या आता है, मेरा ऑब्जेक्टिव केस आता है। इस वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए तो सब्जेक्ट मेरा नाउन या फिर प्रोनाउन ही हो सकता है। एवरी मेरा जो है वो एडजेक्टिव होता है, तो यहाँ पे मुझे क्या लगाना पड़ेगा, ईच ही लगाना पड़ेगा। बात आ रही है समझ में? तो ये सेंटेंस मेरा गलत था, ईच लगा के सेंटेंस मेरा ठीक हो जाएगा। अब आगे आप देख रहे हो every one of the children received a gift, तो यहाँ पे रिसीव्ड मेरा क्या है, वर्ब है, ऑफ मेरा क्या है, यहाँ पे प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद ये मेरा क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वन मेरा क्या है, प्रोनाउन है, ठीक है, और मैंने देखा कि मेरा सब्जेक्ट जो है वो नाउन या फिर प्रोनाउन बन सकता है, तो ये मेरा जो रिसीव्ड है ये इसको एज अ सब्जेक्ट कंसिडर कर लेगा, और सब्जेक्ट अगर इसको कंसिडर कर लेगा तो एवरी मेरा क्या है, एडजेक्टिव है, तो यहाँ पे every one of the children received a special gift, ये मेरा बिल्कुल ठीक है। बात आई समझ में? अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, we have three windows, every has a great view. अब आपको लगेगा कि हमने जब भी बात की थी तीन या फिर तीन से ज़्यादा है तो उसके साथ में हम क्या लगा देंगे, एवरी, और आप जल्दबाजी में क्या कर दोगे, इसको करेक्ट कर दोगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे ध्यान से समझोगे, हैज़ क्या है, मेरा वर्ब है, ठीक है सर, हैज़ अगर मेरा यहाँ पे वर्ब है तो ये अपने साथ सब्जेक्ट लेगा, और सब्जेक्ट मेरा एवरी हो नहीं सकता क्योंकि सब्जेक्ट होने की, अ, जो क्वालिटी है वो किसके पास है, नाउन या फिर प्रोनाउन के पास, और मेरा प्रोनाउन क्या होता है, वो ईच होता है, तो यहाँ पे मेरा क्या आएगा, ईच आएगा। भावनाओं में मत बह जाना, ठीक है, यहाँ पे मेरा क्या आएगा, ईच आएगा, ठीक है। आगे देखो, the dogs are unique, every has a different markings. Again यहाँ पे देखोगे हैज मेरा वर्ब हो गया, ये इसको सब्जेक्ट लेगा तो सब्जेक्ट मेरा एवरी आ नहीं सकता, उसकी जगह मुझे क्या आना पड़ेगा, ईच आना पड़ेगा। तो मेरा करेक्ट सेंटेंस क्या बनेगा, the dogs are unique, each has a different markings. आगे देखो, every one of the windows was broken. अब यहाँ पे आप देखोगे वॉज मेरा क्या है, वर्ब है, ऑफ मेरा क्या हो गया, प्रेपोजिशन हो गया, तो ऑफ के बाद मेरा क्या आएगा, ऑब्जेक्टिव केस आएगा, ठीक है। तो इसको जो है यहाँ पे ये इसको सब्जेक्ट ले लेगा वन को, वॉज मेरा वर्ब है, सब्जेक्ट तो चाहिए। अब क्योंकि वन मेरा प्रोनाउन होता है, ये इसको क्या ले लेगा, सब्जेक्ट ले लेगा, और प्रोनाउन को क्वालिफाई कर रहा है एडजेक्टिव, तो यहाँ पे मेरा एवरी आ सकता है। ये मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कोई दिक्कत परेशानी जलन खुजली इसमें है तो मुझे बता, I hope आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत कायदे से क्लियर होगा, ठीक है। अब उसके बाद तीसरा जो कॉन्सेप्ट हमें सीखना है that is individual या फिर ग्रुप के बारे में। तो हमें क्या सीखना है, जो हमारा ईच होता है वो बताता है इंडिविजुअल पर्सन या फिर आइटम के लिए। जब आप ग्रुप में से, मतलब कि मान लो ये आपका ग्रुप है, इसमें से जब एक इंडिविजुअल की आप बात कर रहे होगे तब वहाँ पे आप ईच लगाओगे, और जब आप पूरे ग्रुप की बात करोगे, कलेक्टिव ग्रुप की बात करोगे, तो वहाँ पे आप एवरी का यूज़ करोगे। बात आ रही है आपको समझ में? I hope ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, वार्म अप करते हैं, इसको समझना पड़ेगा हमें। कहता है कि each child is performing different task, हर एक बच्चा अलग टास्क परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पे इंडिविजुअल सेंस है, तो यहाँ पे मेरा क्या लगा, ईच लगा, बिल्कुल ठीक सेंटेंस है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। Every child is performing the same task, यहाँ पे क्या है, कलेक्टिव ग्रुप की बात कर ली, सारे जो है सेम टास्क परफॉर्म कर रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस है हमारा। आगे देखो, Karan is using different pencils every time. अब यहाँ पे करण जो है हर एक टाइम पे जो है डिफरेंट डिफरेंट पेंसिल यूज कर रहा है, तो यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा, क्योंकि इंडिविजुअल पेंसिल वो यूज कर रहा है ना, तो यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा, ईच टाइम हो जाएगा। बात आई समझ में? आगे देखो, Sahil is using the same pencil each time, तो अब यहाँ पे क्योंकि मेरी जो है कलेक्टिव ग्रुप वाली सेंस है, तो यहाँ पे मेरा क्या आएगा, एवरी टाइम आ जाएगा। ठीक है, बात आई समझ में? आगे देखो, ईच आर्टिस्ट इज सेंसिटिव। अब यहाँ पे आर्टिस्ट पूरी कम्युनिटी की बात कर रहा है ना ये, कि भाई आर्टिस्ट जो होता है वो सेंसिटिव होता है, तो सबकी ही बात कर रहा है। तो यहाँ पे ईच नहीं आएगा, यहाँ पे मेरा आएगा every, every artist is sensitive. आगे देखो, एवरी, यहाँ पे मेरा ना आर्टिस्ट होगा, every artist sees things differently. कह रहा है कि सारे आर्टिस्ट जो है, अ, हर चीज़ को डिफरेंटली देखते हैं। अब मान लो मैं टीचर हूँ, ठीक है, मैं वर्बल, वर्बल पढ़ा रहा हूँ, कोई और भी टीचर है वो भी वर्बल पढ़ा रहे हैं, तो उनका पढ़ाने का टेस्ट और मेरा पढ़ाने का टेस्ट अलग है ना, सबका अलग अलग होता है पढ़ाने का टेस्ट। तो यहाँ पे आर्टिस्ट जो है हर एक आर्टिस्ट अलग अलग तरीके से चीज़ों को देखता है, तो मतलब यहाँ पे इंडिविजुअल सेंस आ रही है, तो यहाँ पे मेरा क्या आएगा, ईच आएगा। बात आ रही है समझ में? I hope आपको ये बात बहुत कायदे से समझ में आ रही होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। चौथा हमारा रूल होता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन का। तो रूल क्या है भाई हमारा, ईच के साथ कभी भी हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन नहीं आता। ठीक है, हमारा एवरी के साथ हमेशा से एब्स्ट्रैक्ट नाउन आते हैं, ये बात समझ लेना भाई। देखो एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है, मुझे उम्मीद है आपने इस बात को समझा, समझा होगा। नाउन के चैप्टर में हमने बात की हुई है दूसरे लेक्चर के अंदर। एब्स्ट्रैक्ट नाउन फिर भी अगर आपको नहीं पता, वो नाउन जिसको हम सिर्फ और सिर्फ फील कर सकते हैं, फेल्ट ओनली कैटेगरी के अंदर आते हैं। जैसे कि मैंने आपसे बोला लाफ, ठीक है भाई, लाफ को आप टच नहीं कर सकते, सिर्फ फील कर सकते हो। ठीक है, मैंने कहा आपसे, अ, let's say love, ठीक है, मैंने कहा आपसे रीजन, तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सब मेरे एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ठीक है, that can not be touch, उनको हम क्या कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं, उनको हम सिर्फ फील कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि अब यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है कि हम ईच के साथ एब्स्ट्रैक्ट नाउन नहीं लगा सकते, एवरी के साथ लगा सकते हैं, तो वो क्या है इसको समझते हैं। मैंने कहा let's say I have I have each reason to be happy, ठीक है, ये कहा मैंने आपसे, I have each reason to be happy. अब एक बात बताओ, रीजन मेरा क्या है यहाँ पे, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, है ना, ये मेरा एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ कभी भी ईच आपका नहीं आता जनाब, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, एवरी लिखोगे। I have every reason to be happy. बात आ रही समझ में, कोई दिक्कत परेशानी इसके अंदर I hope आपको नहीं होगी। छोटा सा कॉन्सेप्ट, प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट है हमारा सिंगुलर वर्ब और सिंगुलर एडजेक्टिव। एक बात हमेशा से ध्यान रखना, आपका ईच, आपका एवरी, आपका ईदर, आपका नीदर, ठीक है, ये चारों के साथ हमेशा ही आपकी सिंगुलर वर्ब आएगी। क्या आएगी भाई, सिंगुलर वर्ब आएगी, और आगे हमेशा ही सिंगुलर, अ, एडजेक्टिव कह लो, अ, या सिंगुलर प्रोनाउन कह लो उसको, सिंगुलर प्रोनाउन, ठीक है, आपका सिंगुलर प्रोनाउन आएगा यहाँ पे, ठीक है। इसको तो आप भैया ऐसे बादल बना लेना इन पे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यार ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना। वैसे कि वैसे तो हमने अपने लेक्चर के अंदर सारी चीज़ कवर अप की हुई है, आपको पता है, बट रिवीजन हम कर रहे हैं अभी, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको लेट से सेंटेंस कहे, फॉर एग्जांपल मैंने कहा, अ, each student, each student is preparing, each student is preparing for their exam, ठीक है। एक सेंटेंस तो मैंने ये बोला और एक सेंटेंस मैंने लेट से ये बोला। यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट और सिखाऊँगा अभी आपको। Each of the students, each of the students is preparing, is preparing, uh, preparing for their exam, ठीक है, ये मैंने लिखा। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखो each student is preparing for their exam. अब यहाँ पे देखो ईच स्टूडेंट आ गए तो यहाँ पे मेरी वर्ब क्या आएगी, सिंगुलर आएगी, बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पे जो मेरा प्रोनाउन आएगा ये भी मेरा सिंगुलर ही आएगा, तो यहाँ पे मुझे क्या लगाना पड़ेगा, हिज लगाने पड़ेगा। आप हर भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट ग्रामर हम हमेशा से मैस्कुलिन चीज़ों को थोड़ा सा महत्व ज़्यादा देती है, ठीक है। अब यहाँ के देखो क्या लिखा, each of the student, each of the students is, तो ये मेरा हेल्पिंग वर्ब ठीक है, और यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, हिज आ जाएगा, ठीक है। बात आ रही समझ में। अब यहाँ पे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और समझ लेना, यहाँ पे बॉक्स बना के सीख लो इस बात को।
ठीक है, सीख तो क्या क्या लो आपने सीख ही रखी होगी। जब भी आपके ईच के साथ आप डायरेक्ट नाउन लिख रहे हो, मतलब ईच, जैसे कि आपने यहाँ पे लिखा ईच स्टूडेंट, तो ईच के साथ ये मेरा नाउन स्टूडेंट डायरेक्ट आया हुआ है, तो ये हमेशा ही मेरा कैसा आएगा, ये हमेशा ही मेरा सिंगुलर आएगा। ठीक है, ये तो पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ आपको क्या सीखनी है, अगर आपने ईच लगा रखा है उसके साथ आपको ऑफ the लगा है और यहाँ पे आपका नाउन आ रखा है, तो ये नाउन आपका कैसा आएगा, ये नाउन आपका हमेशा से ही प्लूरल आता है। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, जैसे कि ईच ऑफ द स्टूडेंट्स लिखा है मैंने। बात आई इसमें कोई दिक्कत परेशानी इसके अंदर, I hope आपको कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। ठीक है, सॉर्टेड है। दूसरा रूल है आज हमारा बोथ, बहुत इंपॉर्टेंट है इसको भी समझना। इसके भी मैं आपको तीन कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा। तो कॉन्सेप्ट नंबर वन, सबसे पहले कभी भी आप जो है बोथ के साथ, आप कभी भी बोथ के साथ एज वेल एज नहीं लगाओगे। ठीक है, एज वेल एज बोथ के साथ कभी नहीं लगेगा। ठीक है, बोथ के साथ हमेशा ही क्या लगेगा, आपका एंड लगेगा। जैसे कि जनाब मैंने आपसे कहा for example both Ram as well as Shyam, ठीक है, तो ये कहना गलत है सरासर। वहीं अगर मैं कैसा कह रहा हूं आपसे बोथ राम एंड श्याम, तो ये मेरा ठीक है। ठीक है, बात है इसमें। Concept number two, concept two क्या है भाई? कॉन्सेप्ट टू कहता है कि आप कभी भी बोथ के साथ नॉट नहीं लगाओगे, बोथ के साथ कभी आपका नॉट नहीं लगेगा। इसकी जगह जब भी आपको बोथ के साथ नॉट वाली सेंस लगानी है तो आप किसका यूज करोगे, नीदर के साथ नॉर का यूज करोगे। आप बोथ के साथ नॉट नहीं लगाओगे, इसको बहुत कायदे से समझ लेना। जैसे कि मैंने आपसे बोला neither Ram nor Shyam is coming, ठीक है, बात है समझ में। और यहाँ पे एक नोट पॉइंट और ऐड कर लेना आप लोग, ठीक है, एक नोट पॉइंट ऐड करो। मान लो आपका एक सब्जेक्ट वन है, ठीक है, और आगे आपका सब्जेक्ट टू है, ठीक है, सब्जेक्ट टू, तो आगे जो आपकी वर्ब होगी ना मेरे भाई, वो वर्ब डिपेंड करेगी इस सब्जेक्ट टू के ऊपर। इस बात को बहुत कायदे से समझ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे कि यहाँ पे आप कह रहे हो Ram nor Shyam is coming, तो राम नॉर श्याम बच्चे क्या करते हैं, आर कमिंग लगाते हैं। बच्चों को लगता है दो लोग हैं तो आर लगा दो, नहीं, यहाँ पे जो मेरी वर्ब है ये इस वाले सब्जेक्ट पे डिपेंड करेगी जो पास में सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट टू जो मेरा होता है। और ये मेरा क्योंकि सिंगुलर है तो यहाँ पे मेरा क्या है, ये मेरी हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर आ रही है। अगर ये प्लूरल होता तो यहाँ पे मेरी हेल्पिंग वर्ब प्लूरल आती। सॉर्टेड वाली बात। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। तीसरी चीज, कॉन्सेप्ट नंबर तीन, कॉन्सेप्ट नंबर तीन आप ऐसे समझना, हमने कुछ पॉजिटिव एडजेक्टिव देखे थे। पॉजिटिव का मतलब होता है अधिकार दिखाना, है ना? तो पॉजिटिव एडजेक्टिव अगर आपने नहीं भी देखे तो मैं दिखा देता हूँ। पॉजिटिव एडजेक्टिव हमारे कौन कौन से होते हैं? जैसे कि माई, ठीक है, ये मेरा है, ठीक है, हर ये उसका है, ठीक है, देयर वो उनका है। तो ये हमारे कौन से होते हैं? पॉजिटिव एडजेक्टिव होते हैं। हमेशा पॉजिटिव एडजेक्टिव जो होगा ना वो बोथ के बाद ही आएगा, ये बात ध्यान रखना, बोथ के बाद ही हमेशा हमारा पॉजेसिव एडजेक्टिव आएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे कहा let's say both my students, ठीक है, बोथ माय स्टूडेंट्स, ये मेरा बिल्कुल ठीक है। लेकिन वहीं अगर मैं आपसे कह रहा हूँ ना my both students, my both students, तो ये गलत है यार, ठीक है, बात ऐसे में यहाँ पे स्टूडेंट्स होगा। क्लियर है, सॉर्टेड वाली बात, कोई दिक्कत इसके अंदर परेशानी I hope आपको नहीं होगी मेरे भाई। चलते हैं आगे, कुछ वार्म अप करते हैं ज़रा इसके ऊपर। अब यहाँ पे देखो क्या कहता है, both Ram and Shyam are not coming to visit this place. तो सबसे पहला क्या है, बोथ के साथ आपका एंड नहीं आता। और यहाँ पे ये अगर आप देखोगे सब्जेक्ट वन सब्जेक्ट टू, तो यहाँ पे मेरा क्या आना चाहिए, इज आना चाहिए पहली चीज़ तो। अब यहाँ पे क्योंकि बोथ के साथ हम एंड नहीं लगाते तो इसका करेक्ट क्या बनाओगे आप, neither Ram nor Shyam is, is, neither, यहाँ पे नॉट लगाना तो नॉट तो नहीं लगेगा, is going to, एक सेकंड मैंने क्या, क्या बताया आपको अभी, हाँ नॉट नहीं लगाएँगे, सॉरी मैंने यहाँ पे गड़बड़ कर दी, बोथ के साथ आपका नॉट नहीं आता, I am so sorry. Neither Ram nor Shyam is going to visit this place, ठीक है भाई। आगे देखो, this is a war which can not, which both side can not win. अब देखो बोथ के साथ कैन नॉट आ रहा है, नहीं हो सकता, तो हम हमें क्या बोलना पड़ेगा, this is a war which neither side can win. ठीक है भाई, बात है इसमें कोई दिक्कत परेशानी इसमें I hope नहीं होगी। आगे चलते हैं, रूल नंबर थ्री हमारा कहता है who versus हुम के अंदर बहुत कंफ्यूजन होती है। इसको समझने के लिए मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जब कभी भी आपकी वर्ब है तो वर्ब के बाद हमेशा ही आपके क्या आते हैं, ऑब्जेक्टिव केसेस आते हैं, और वर्ब के पहले हमेशा ही आपके क्या आते हैं, सब्जेक्टिव केस आते हैं मेरे भाई। और हु और हुम हमेशा से हम किसके लिए लगाएँगे, पर्सन को रेफर करने के लिए लगा रहे होंगे। ठीक है, वाली बात आगे समझ में। जैसे कि यहाँ पे, अ, मान लो मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, मैंने आपसे कहा ही met her. तो अगर आप इस छोटे से सेंटेंस को देखोगे ना, मेट क्या है मेरा वर्ब, उससे पहले ही मेरा क्या है, ये मेरा सब्जेक्टिव केस है, हर मेरा क्या है, ये मेरा ऑब्जेक्टिव केस है। अगर आपको नहीं पता सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है तो मैं आपको लिखवा देता हूँ, ठीक है। प्रोनाउंस के अंदर हमने ये चीज़ पढ़ी थी, तो यहाँ पे मैं सब्जेक्टिव लिख रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं ऑब्जेक्टिव लिख रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे सब्जेक्टिव केसेस कौन कौन से होते हैं, मेरे होते हैं भैया he, she, it, they, you, will, I, ठीक है। ये सब मेरे क्या होते हैं, सब्जेक्टिव केस होते हैं। ऑब्जेक्टिव केस क्या हो गया, ही का होता है हिम, she का होता है हर, ठीक है, इट का हमारा इट ही होता है, दे का हो जाता है हमारा देम, ठीक है, यू का हमारा यू ही रहता है, ठीक है। सॉरी मैंने क्या लगा दिया, विल क्यों लगा दिया, यहाँ पे लिख लो आई और ये कर लो वी, आई का हो जाएगा मी, ठीक है, is sorry we का वी, ठीक है, बात है समझ में। तो यहाँ पे क्या सीन है भाई हमारा, वर्ब से पहले मेरे सब्जेक्टिव केस आएँगे, वर्ब के बाद मेरे ऑब्जेक्टिव केस आएँगे। अब यहाँ पे अगर आप जब कभी भी कंफ्यूज हो जाओ कि कहाँ पे मैं हु लगाऊँ कहाँ पे मैं हुम लगाऊँ, तो बहुत सिंपल सी बात है, ये रहा मेरा हु और ये रहा मेरा हुम। इनको सीखना भाई बहुत कायदे से। पहली चीज, मेरा हु जो है वो हमेशा से ही एक पर्सन को रेफर करेगा, ठीक है। मेरा हुम भी जो है वो पर्सन को ही रेफर कर रहा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हु के बाद मुझे हमेशा ही सेंटेंस में या तो हेल्पिंग वर्ब मिलेगी या तो मेन वर्ब मिलेगी। हुम के बाद मुझे कोई डिफरेंट सब्जेक्ट मिल रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। हुम के बाद मुझे डिफरेंट सब्जेक्ट यहाँ पे मिल रहा होगा, ठीक है। और अगर आपने एडजेक्टिव का, ये मैंने एडजेक्टिव के अंदर कराया था, एडजेक्टिव का सेशन नंबर फाइव अगर आप देखोगे ध्यान से देख लेना, जैसे इसके बाद इसको यहाँ पे पॉज करके अगर समझ थोड़ा सा भी ना आ रहा हो ना, एडजेक्टिव का सेशन नंबर फाइव एक बार कायदे से टू एक्स पे फटाफट फटाफट करके देख लेना। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, अब आदत डाल लो आप two X, one point five X, two X पे वीडियोस देखने की, ठीक है। मैंने आपको कुछ ना एक्स्ट्रा वर्ड्स लिखवाए थे वहाँ पे, कुछ एक्स्ट्रा वर्ड्स लिखवाए थे जिससे फ़र्क नहीं पड़ता कभी भी उसके ऊपर। फिर मैं बता देता हूँ आपको, जैसे कि मैंने लिखवाया था आपको I think, ठीक है, <coughs> they feel, ठीक है, they found, ये कुछ हमारे एक्स्ट्रा वर्ड्स भी थे भाई, ठीक है, बात आई समझ में। तो अब ज़रा कुछ वार्म अप करते हैं इनको, आ, इनकी प्रैक्टिस करते हैं। She met the person dash says that I am God. अब यहाँ पे क्या होगा भाई, मेरे को हु या फिर हुम लगाना है। तो मैंने देखा कि भाई यहाँ पे पर्सन की रेफरेंस आ रही है तो मेरा हु या फिर हुम में से लगेगा। अब यहाँ पे मेरा क्या आ रहा है, से आ रहा है, तो से मेरा क्या हो गया, वर्ब। तो मैंने क्या देखा था कि जब कभी भी मेरा वर्ब आ रहा होगा तो उससे पहले मुझे क्या लगाना पड़ेगा, हु लगाना पड़ेगा। सॉर्टेड है। अब देखो she met the person dash God likes. अब यहाँ पे एक बात बताओ, यहाँ पे गॉड मेरा क्या होगा, कोई डिफरेंट ही सब्जेक्ट आ गया, तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, हुम आ जाएगा।
ठीक है। अब देखो, she saw her dash I think is a rock star, she saw her dash I think is a rock, rock star. अगर एक बात बताओ, इस आई थिंक को हटाकर मैं यहाँ लिख-, लिखा दूँ, यहाँ लिख दूँ मान लो I think, या फिर मान लो मैंने बोला I think she saw her dash is a rock star, या फिर मैंने बोला she saw her dash is a rock star comma फिर मैंने लगा दिया I think. तो इस I think से कुछ ज़्यादा फर्क पड़ रहा है, इस I think से तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा, इसकी प्लेस मैटर ही नहीं करती। तो यहाँ पे मेरा क्या आ रहा है, यहाँ पे आप देख रहे हो कि इस I think से होने से कुछ फर्क नहीं है, यहाँ पे मेरा क्या है, यहाँ पे मेरा हेल्पिंग वर्ब है, तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, यहाँ पे मेरा हु आ जाएगा मेरे भाई। She saw her who I think is a rock star. आपको I think देखकर लग सकता है कि यहाँ पे मेरा सब्जेक्ट आ रहा है तो यहाँ पे मैं हुम लगा दूँ, नहीं, आपको पहले देखना पड़ेगा। तो एडजेक्टिव का सेशन नंबर फाइव एक बार देख लेना अगर आपने कायदे से नहीं देखा हुआ तो। They met them, अब यहाँ पे अगेन दे से लिखा है, एक्स्ट्रा वर्ड है, ये मेरा वर्क्स क्या है, वो, अ, ये मेरा जो है वर्ब है, तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, यहाँ पे मेरा हु आ जाएगा। बात आ रही समझ में, कोई दिक्कत परेशानी I hope नहीं होगी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट रूल है भाई हमारा विच और दैट का। विच जो लगता है वो हमेशा हमारा लगता है एनिमल के लिए, ठीक है, या फिर आपका नॉन लिविंग थिंग के लिए, ठीक है, नॉन लिविंग थिंग के लिए। दैट का अगर आपको याद आएगा तो दैट का हमने चार चीज़ें पढ़ी थी भाई, दैट के लिए हमने चार चीज़ें पढ़ी थी। सबसे पहली चीज़ हमने दैट की क्या पढ़ी थी कि अगर आपका एंटीसीडेंट है, ठीक है, और उस एंटीसीडेंट से पहले आपका क्या लिखा हुआ है, सुपरलेटिव डिग्री लगी हुई है, क्या लगी हुई है, सुपरलेटिव डिग्री लगी हुई है, तो आगे आपका क्या आता है, आगे आपका दैट आता है। ये तो हमने एक चीज़ पढ़ी थी, सही बात है, बहुत ही बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। दूसरी चीज़ हमने क्या पढ़ी थी कि अगर मेरे दो नाउन हो, नाउन वन और नाउन टू, ठीक है, ए, अ, और ये दोनों ही नाउन मेरे क्या हो, डिफरेंट हो, दोनों ही नाउन मेरे डिफरेंट हो, तब भी मेरा उसके बाद क्या आएगा, मेरे सेंटेंस में आगे क्या आएगा, दैट आएगा, ठीक है। अच्छा जी, तीसरी चीज़ हमने क्या पढ़ी थी, तीसरी चीज़ हमने पढ़ी थी कि अगर मेरे क्वेश्चन वर्ड हो और वो क्वेश्चन वर्ड रिपीट हो रहा हो, मैं कराऊँगा भी सबके एग्जाम्पल, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूँगा, चिंता मत करना, तो आगे मेरा क्या आता है, दैट आता है। चौथी चीज़ मैंने क्या पढ़ी थी भाई, चौथी चीज़ मैंने इसके अंदर पढ़ी थी कि अगर मेरे स्पेसिफिक वर्ड्स लिखे हों, मेरे स्पेसिफिक वर्ड्स का यूज़ हो रहा हो, तो भी मेरा उसके बाद आगे क्या आता है, मेरा आगे दैट आता है। और वो स्पेसिफिक वर्ड्स मैंने क्या देखे थे, स्पेसिफिक वर्ड्स हमने देखे थे ऑल, ठीक है, एनी, the only, ठीक है, the same, ठीक है, none, much, no, the little, याद आ रहा है कुछ? ये सारे वर्ड्स हमने पढ़े थे वहाँ पे। अब मैं एक एक करके एग्जाम्पल लेगा, बिल्कुल तृप्ति दे दूँगा आपको सारी चीज़ों की। <clears throat> इसको आप ऐसे समझो, आ, हाँ मैंने कहा she choose the car which she liked, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात बताओ, यहाँ पे क्या है भाई, she chose the car, क्या है मेरा नॉन लिविंग थिंग है, तो यहाँ पे मेरा विच बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अच्छा जी बहुत बढ़िया। दूसरा सेंटेंस देखते हैं, मैंने कहा Ram has a cat which is very let's say white, ठीक है। अब राम के पास क्या एक बिल्ली है, क्या है भाई, कैट है। यहाँ पे मेरा विच आ रहा है तो उससे पहले मेरा एनिमल आ रहा है, हमने देखा था एनिमल या फिर नॉन लिविंग थिंग के लिए यूज होता है। सेंटेंस मेरा बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी इसके अंदर नहीं है भाई, बहुत ही बढ़िया। तीसरी चीज़ मैंने कहा, कहा आपसे, let's say she found the old man, she found the old man, यहाँ पे आपको बताना क्या आएगा, दैट, इसमें दैट बोल रहा हूँ यार, shit, dash has lost his purse. अब देखो भाई यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे she found the old man, देखो मैन है मेरा यहाँ पे, मतलब कि मेरा, अ, मैन की बात हो रही है, मतलब पर्सन की रेफरेंस आ रही है, लेकिन यहाँ पे द ओल्ड लगा रहा है, मतलब कि क्या कर रहा है, द ओल्ड लगा के उसको सुपर, अ, सुपरलेटिव कर रहा है या फिर स्पेसिफिक कर रहा है उसको, है ना। तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, यहाँ पे मेरा दैट आएगा। बात आई समझ में? आगे देखो भाई, या ओल्डेस्ट होता, she found the oldest man, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, सुपरलेटिव आ रहा है ये, ठीक है। तो इसलिए मेरा क्या आएगा यहाँ पे, दैट आएगा। अब पर्सन देख के आप कुछ और मत लगा देना, क्योंकि द ओल्डेस्ट से स्पेसिफिक कर दे एंटीसीडेंट को, तो सुपरलेटिव लगा हुआ है वहाँ पे, तो वहाँ पे मेरा दैट आ जाएगा। फिर अगर मान लो मैंने कहा she saw the man and the box and the box that you that you were talking about, that you were talking about. अब यहाँ पे देखो she saw the man and the box, तो यहाँ पे देखो द मैन हो गया, द बॉक्स हो गया, दो नाउन हो गए अलग अलग। तो अब यहाँ पे अगर मान लो मेरा डैश होता या मुझे कुछ नहीं पता यहाँ पे मुझे क्या लिखना होता, तो आप देखते कि भाई ये यहाँ पे मैं इस दैट बॉक्स की वजह से लगाऊँ या मैन की वजह से लगाऊँ। तो जब भी हमारे दो नाउन होंगे डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के, हम क्या लगा देंगे यहाँ पे, दैट लगा देंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन वर्ड का एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ आपसे। लेट्स से मैंने कहा who is the boy, who is the boy who came late, who came late. अब देखो यहाँ पे मेरा क्वेश्चन वर्ड आ रहा है इंटेरोगेटिव, तो यहाँ पे मेरा हु किसका काम कर रहा है, इंटेरोगेशन का, क्वेश्चन पूछने का। लेकिन यहाँ पे मेरा हु जो है, अब ये डबल डबल रिपीट हो रहा है ना, तो जब भी क्वेश्चन वर्ड से मेरा स्टार्ट होता है तो वहाँ पे मे-, मेरा क्या आता है, दैट आता है। बात है इसमें। अब एक ये स्पेसिफिक वर्ड वाला एग्जाम्पल ले लेता हूँ एक और। मैंने कहा लेट्स से हिसाब से Sneha is the only girl who has topped, ठीक है। मेरी हैंड राइटिंग को, ये एक्चुअली मेरा पेन टैबलेट ठीक से वर्क नहीं कर रहा, बीच बीच में अटक रहा है, पता नहीं क्यों, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे देखो Sneha is the only girl, अब यहाँ पे आपको लग रहा है हु, तो यहाँ पे आपको लगेगा कि पर्सन लिखा हुआ है, उसके बाद मेरी जो है हेल्पिंग वर्ब आ रही है तो हु लगा दो। बट आपको ये देखना है कि जो मेरा एंटीसीडेंट है मेरे भाई, उससे पहले मेरा स्पेसिफिक वर्ड लगा है, और जब भी मेरा स्पेसिफिक वर्ड लगेगा तो मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, यहाँ पे मैं दैट लगाऊंगा उस केस के अंदर। बात आ रही है समझ में, कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं होगी आपको। यही से एक कॉन्सेप्ट निकल के आता है हमारा, रूल नंबर थ्री ही है मेरा, हू एवर और हुम एवर का। तो यहाँ पे हम हू एवर या हुम एवर कब लगाते हैं, जब हमारा एंटीसीडेंट मिसिंग हो। यहाँ पे मेरा क्या हो, एंटीसीडेंट, एंटीसीडेंट जो होता है वो मेरा मिसिंग अगर होता है तो वहां पे मैं क्या लगाता हूँ, हू एवर या हुम एवर लगाता हूँ। अब ये एंटीसीडेंट क्या वाला है समझो जरा बहुत ध्यान से। मैंने कहा call him dash you think you can choose. अब एक बात बताओ, यहाँ पे आपने देखा ये मेरा हिम क्या है, एंटीसीडेंट है, है ना, और ये मेरा क्या आ रहा है यहाँ पे सब्जेक्ट आ रहा है। तो आपने देखा कि यहाँ पे मेरा जो भी आएगा इससे पहले पर्सन को रेफर हो रहा है, तो यहाँ पे मेरा हु या फिर हुम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा ये यू लगा है जो कि मेरा डिफरेंट सब्जेक्ट है, तो मैं यहाँ पे क्या लगा दूंगा, हुम लगा दूंगा, बहुत कायदे से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे, आपने देखा यहाँ पे मेरा क्या आ रहा है, सब्जेक्ट आ रहा है, और यहाँ पे इससे पहले कॉल, किसको कॉल करूँ, एंटीसीडेंट मिसिंग है, तो यहाँ पे मेरा सब्जेक्ट आ रहा है, तो मेरा सब्जेक्ट की वजह से यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, हुम तो आ जाएगा, लेकिन क्योंकि मेरा एंटीसीडेंट मिसिंग है तो यहाँ पे मैं क्या लगा दूंगा, एवर लगा दूंगा। Call whomever you find is appropriate, ठीक है। ये हुम एवर और हू एवर के डायरेक्ट क्वेश्चन अगर आप क्राइस्ट यूनिवर्सिटी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आप सेंट जेवियर्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। आईपी यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं भाई, ठीक है। आगे देखो भाई, आगे क्या कहता है, she loved dash trusted her. अब एक बात बताओ, ट्रस्टेड आपने देखा कि भैया मेरी वर्ब आ रही है, तो यहाँ पे आपने क्या लगा दो, आपने हु लगा दिया। आपने देखा कि she loved what, यहाँ पे एंटीसीडेंट ही मिसिंग, मिसिंग है मेरा, तो एंटीसीडेंट मिसिंग है तो यहाँ पे मैं क्या लगा दूंगा, एवर लगा दूंगा। She loved whoever trusted her, ठीक है। भल्लाल किल्ड किसको नहीं पता ना भाई, एंटीसीडेंट मिसिंग है। यहाँ पे केम मेरा क्या आ रहा है, यहाँ पे मेरा वर्ब आ रहा है, तो यहाँ पे मेरा हु आ जाएगा, और क्योंकि मेरा एंटीसीडेंट मिसिंग है तो क्या आ जाएगा, एवर आ जाएगा। बात आ रही है समझ में, कोई दिक्कत इसके अंदर I hope आपको नहीं होगी, ठीक है भाई।
आगे चलते हैं। नेक्स्ट है भाई हमारा कंडीशनल सेंटेंस, जो कि कंडीशनल सेंटेंसेस अगर देखोगे तो मैंने आपको टेंसेस का चैप्टर उठा के देखोगे तो टेंसेस में सेशन नंबर आपका एट्थ है, जहाँ पे मैंने कंडीशनल सेंटेंसेस बहुत कायदे से समझाए हुए हैं आपको। आप जो है अगर आपको समझ में ना आए कंडीशनल सेंटेंस तो उस, उस लेक्चर्स को देख जरूर लेना, ठीक है। कंडीशनल सेंटेंसेस को समझने के लिए मेजर तीन पॉइंट्स की बात होती है भाई अपनी, ठीक है। तीन पॉइंट्स क्या है भाई हमारे? तीन पॉइंट्स हमारे सबसे पहला जो चीज़ होती है वो होता है भाई हमारा कि जो भी हमारी इफ कंडीशन होगी, देखो कंडीशनल मतलब कि कंडीशन लगती है, तो हमारी कंडीशन हमेशा से इफ के साथ ही लगती है, ठीक है। और फिर हमारे सेंटेंस के बीच में आता है कॉमा और फिर हमारा आता है रिजल्ट, ठीक है। दूसरा चीज़ होती है हमारे रीऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइजेशन। जैसे कि बहुत से लोग क्या करते हैं या एग्जामिनर आपको क्या करता है, इफ के साथ आपको कंडीशन तो लगा के दे देगा, जो भी आपकी कंडीशन होगी, उसके बाद आपको क्या लगा के दे देगा, then, या फिर आपको लेटर लगा के दे देगा, ठीक है। जैसे कि मान लो मैं एक सेंटेंस लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे कहा if it rains, if it rains then I will cancel the trip, ठीक है, मैंने ये कहा आपको। अब यहाँ पे देखो, if it rains then I will cancel the trip, तो हमारा देन नहीं आता, हमारा कभी भी देन और लेटर इफ कंडीशन के साथ नहीं आता, हमेशा सिर्फ और सिर्फ बीच में कॉमा ही आता है। आप इसको आगे पीछे करके भी लिख सकते हो, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, इसको आगे भी लिख सकते हो कि भाई I will cancel the trip comma if it rains, ठीक है। यहाँ पे मेरा क्या आएगा, इफ आएगा, इफ इट रेन्स. बात आई समझ में? तो कभी भी देन और लेटर आप इफ कंडीशन के साथ नहीं लगाओगे। अच्छा जी, तीसरी चीज, तीसरा पॉइंट हमें क्या देखना है, वो है हमारा arrangement of tenses, arrangement of tenses. अब ये क्या है भाई हमारा अरेंजमेंट ऑफ टेंसेस की क्या बात हो गई भाई, हमें पता है कि इफ कंडीशन के साथ, इफ के साथ ही मेरी कंडीशन आएगी, बीच में कॉमा आएगा और फिर मेरा रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो अगर मेरा टेंस, मेरी कंडीशन जो है वो कंडीशन अगर मेरी प्रेजेंट इनडेफिनिट के अंदर है, किसके अंदर है, प्रेजेंट इनडेफिनिट के अंदर अगर है, तो मेरा रिजल्ट जो होगा वो फ्यूचर इनडेफिनिट के अंदर होगा, फ्यूचर इनडेफिनिट के अंदर, ठीक है। दूसरा पॉइंट, अगर मेरी कंडीशन जो है वो पास्ट इनडेफिनिट के अंदर है, किसके अंदर है, मेरी पास्ट इनडेफिनिट के अंदर अगर मेरी कंडीशन है, तो मेरा जो रिजल्ट होगा वो उसके अंदर क्या लगेगा, वुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। तीसरा, अगर मेरी कंडीशन जो है वो पास्ट परफेक्ट के अंदर है, किसके अंदर है, वो पास्ट परफेक्ट के अंदर अगर है, तो मेरा जो, अ, मेरा जो रिजल्ट आएगा वो किसके अंदर आएगा, वो आएगा वुड के साथ आप हैव लगाओगे और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाओगे। ये तीन चीज़ें भाई जो मेजर आपको दिमाग में रखनी है। जैसे कि मैं आपसे एग्जाम्पल लेता हूँ, मैंने कहा आपको आ, पहले प्रेजेंट वाला ले लेते हैं। मैंने कहा if she comes if she comes if she comes on time comma she will take us she will take us to the market ठीक है? तो भाई यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो मेरी कंडीशन है वो किसके अंदर है? प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर है। तो यहाँ पे मेरा रिजल्ट जो आया वो किसके अंदर आया? फ्यूचर इंडेफिनिट के अंदर। कि भाई अगर मैं आ, वो टाइम पे आए आती है तो वो मुझे मार्केट ले जाएगी। ठीक है? दूसरा मेरा क्या था? अगर मेरा जो है पास्ट के अंदर हुआ if she helped me if she helped me I would thanked her I would I would thank her ठीक है वर्ब की वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आएगी ना I would thank her तो यहाँ पे देखो भाई क्या था वुड के साथ वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आएगी। If she help me I would thank her बात आई सुन में तीसरा क्या होगा? तीसरा हमारा था पास्ट परफेक्ट के अंदर हुआ तो वुड के साथ हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। तो लगा लो if she had invited me I would have I would have come to the party come to the party अब देखो कम केम कम ही होता है, ठीक है? वर्ब की थर्ड फॉर्म आपकी कम की कम ही होती है। तो यहाँ पे भाई ये मेरा किसके अंदर है? ये मेरा पास्ट परफेक्ट के अंदर है तो ये मेरा क्या हो गया? वर्ब की वुड के साथ हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। बात आई सुनने एक होता है मेरा जीरोथ कंडीशन क्या होता है भाई मेरा? जीरोथ कंडीशन भी होता है, ठीक है? जिसको मैंने आपको जो है अदर कंडीशन के नाम से सम पढ़ाया हुआ है। टेंसेस का आप अगर सेशन नंबर टेन उठा के देखोगे तो वहाँ पे मैंने आपको अदर कंडीशन के अंदर पढ़ाया हुआ है अदर कंडीशन ठीक है? अदर कंडीशन क्या है भाई? आपने हमेशा से एक चीज़ देखी होगी कि जो भी मेरे यूनिवर्सल ट्रुथ होते हैं, हमेशा ध्यान रखना इस बात को, जो भी मेरे यूनिवर्सल ट्रुथ होते हैं ना, उनको हम हमेशा ही प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर लिखते हैं। किसके अंदर लिखते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर। ठीक है? भाई जैसे कि पानी जो है सौ डिग्री पे गर्म होता है तो वो भारत में भी सौ डिग्री पे ही होता है, अफ़गानिस्तान में भी होता है, यूएस में भी होता है, हर जगह यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो जब कभी भी मेरे यूनिवर्सल ट्रुथ आते हैं ना तो वहाँ पे मेरी कोई भी कंडीशनल सेंटेंसेस नहीं लगती। तो वहाँ पे अगर मेरी कंडीशन भी है ना तो वो भी मेरे प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर ही होगी और उसका रिजल्ट भी मेरा प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर ही वो होता है। जैसे कि मैंने बोला कि मान लो if we boil water तो क्या होगा? It evaporates भाई अगर मैं पानी को गर्म करूँगा तो वेपोरेट होगा, यूनिवर्सल ट्रूथ है ना। तो यहाँ पे ये मेरी कंडीशन भी प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर है, इसका रिजल्ट भी प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर है। अगर एक और एग्जांपल ले लो, मान लो मैंने कहा if you draw two parallel lines, ठीक है, इसको पैरेलल ही समझना, if you draw two parallel lines they never intersect, ठीक है। तो भाई अगर आप दो पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे, दो पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे तो कभी मिलेंगी नहीं। तो भाई दो सीधी सीधी लाइनों को जब लेते जाओगे तो यहाँ भी नहीं मिलेगी, अफ्रीका में भी मिलेगी, कहीं पे भी नहीं मिलेगी, यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो यहाँ पे मेरी कोई कंडीशन के अंदर कुछ नहीं है, वो प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर ही हम लिखेंगे। बात आ रही समझ में, कोई दिक्कत परेशानी इसके अंदर? तो आई होप आपने इस सेशन को जो है वो बहुत प्यारे तरीके से इंजॉय किया होगा। इसी तरीके से इसी फॉर्मेट में आपके सेशन आते रहेंगे और आपकी रिविजन बहुत प्यारी तरीके से हो जाएगी। और मेरा वो बच्चा जिसने अभी तक ग्रामर को हाथ भी नहीं लगाया है एग्जाम में, वो भी सीधा सीधा अपने क्वेश्चन को डायरेक्ट सॉल्व करके आ जाएगा। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.